बिग बॉस सीजन 14 तो आज हमें बड़ा ट्विस देखने को मिलेगा बिग बॉस के घर में जब हम आज का एपिसोड स्पेशली देखेंगे वहाँ पर अली एंड अभीनफ के बीच में ही लडाई होती भी नजर आईगी जी हाँ अब लड़ाई किस मुद्दे के उपर होगी मुद्दा सबसे बड़ा ये होगा कि अली का स्टैंड राहूल के उपर है और अभीनफ चाहते हैं कि अली गोनी राहूल का साथ ना दे ये स्ट्रेटिजी अभीनफ की बन चुकी है और ऐसे में अभीनफ भी अली का साथ देते है और राहूल भी अली का साथ देते हैं और अली राहूल का साथ देते हैं तो वो सब अभीनफ कहते हुए नजर आए कि भई देख तु मेरी बात सुन ले हम तेरे को सपोर्ट कर रहा है मतब तू हमें अच्छा लग रहा है तो तू प्लीज राहूल को मत सो तू राहुल को इस गेम को इस गेम के अंदर बीच में मतले यानि कि राहुल से तो तेरी दोस्ती है वो है फिलहाल तू इसको सपोर्ट क्यों कर रहा है यार हम तुझे सपोर्ट कर रहा है तू इसको सपोर्ट कर रहा है यार चक्कर क्या है यह सीन तो वो चेकर समझ में नहीं आता अली गोनी महाँ पर मूँ तोड़ जवाब देते हुए नज़र आते हैं अली गोनी केते हैं भाई राहुल ने मुझे हमेशा कैप्टन बनाना कैप्टन बनाया है मैं उसकी मदद कैसे ना करूँ राहुल ने मुझे हमेशा कैप्टन सी वाले टास्क के अंदर कैप्टन बनाने के लिए मेरी हल्प की इससे पहले कैप्टन बनाने के लिए राहुल ने साफ साफ कहा था कि हम अली गोनी को कैप्टन बना देंगे मगर अब जोब जेल वाला टास्क हो थो तो महाँ पर भी राहुल वैद्या ने साफ साफ कहा था कि मैं अली तुझे कैप्टन बनाना चाहूंगा पर इस वज़त से अली गूनी का स्टैंड राहुल वैद्या के उपर है और अभीनाफ इस बात से भड़ा के जाते हैं यानि कि राहुल वैद्या की अभीनाफ शुकला से नहीं बनती है उसके सिर्फ बनती है तो अली गूनी से बनती है तो अभीना शुकला साथ देते हैं अली का और ऐसे में अली साथ दे रहा है राहूल कर तो इस वज़े से ये सब कहना है कि भाई तू राहूल को पीछे छोड़ राहूल का तू साथ मत दे हम तेरा साथ दे रहा है और अली गोणी ने इस बात को मान के बैठा हुआ है कि भई राहुल ने मुझे बहुत मैनत करी है कैप्टेन बनाने में और वो मुझे हर बार कैप्टेन बनाने के लिए मेरी हैल्प करता और वो मेरा special best friend भी है तो ये हमें बड़ा गमासान आज के अपिसोर्ट में देखने को मिलेगा देखने क्या ट्विस्ट रहेंगे जैसे अपडेट्स आएंगी वैसे हम आपसे शेर करने का अमारा काम तो है ही